नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News चैनल। इसी के साथ अब वक्त हो गया है madhya pradesh की बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते बता दें, छिंदवाड़ा जिले के मोहखेड़ा के पालामऊ के पास एक तेज रफ्तार वाहन ने बाइक सवार पिता पुत्र को टक्कर मार दी। हादसे में पिता की मौके पर मौत हो गई, जबकि बेटा गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे 108 एम्बुलेंस की मदद से जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। प्राथमिक इलाज के बाद परिजनों ने उसे निजी अस्पताल में ले गए हैं, जहां उसका इलाज चल रहा है। दूसरी खबर की ओर चलते बता दें, शहडोल में एक पत्नी ने अपने शराबी पति की हत्या कर दी। पति ने शराब के नशे में पत्नी से और शराब पीने के लिए रुपए मांगे थे, नहीं देने पर उसने पत्नी से मारपीट करना शुरू कर दिया। इससे गुस्साई पत्नी ने पास में रखा सिलबट्टा उठाकर पति के सिर में दे मारा, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। घटना जिले के गोपारू थाना क्षेत्र के बरेली गांव की है। पुलिस ने महिला के खिलाफ केस दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। तीसरी खबर की ओर चलते बता दें, इंदौर एयरपोर्ट पर उदयपुर जा रही एक छात्रा के साथ छेड़छाड़ की घटना हो गई। छात्रा इंदौर की रहने वाली है और उदयपुर जा रही थी। वह सिक्योर होल्ड एरिया में बैठी थी। उस वक्त सफाई कर्मी किशन खंडारे वहां पहुंच गया। छात्रा को अकेला बैठा देख वह उसके पास बैठ गया। इसके बाद वह छात्रा को इशारे करने लगा और अपने मोबाइल में अश्लील फिल्म शुरू कर दी। छात्रा ने घबराकर तुरंत दीवार पर लिखे सुरक्षा नंबर पर फोन किया। सुरक्षाकर्मी तुरंत मौके पर पहुंचे और किशन को गिरफ्तार कर लिया। चौथी खबर की ओर चलते बता दें, निवाड़ी जिले के पृथ्वीपुर नगर में बीती रात सराफा व्यापारी के साथ बदमाशों ने लूट की कोशिश की, लेकिन व्यापारी की बहादुरी से बदमाश सफल नहीं हो पाए। बाद में हवाई फायर करते हुए फरार हो गए। ये पूरी घटना दुकान के बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जांच शुरू की है। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, सागर बीमा MalkhediStation पर एक बच्ची खेलते खेलते चार फीट गहरे गड्ढे में गिर गई। बता दें, इस सीमेंट गड्ढे को पोल लगाने के लिए तैयार किया गया था। चार फीट गड्ढे में गिरी बच्ची का पैर फंस गया, जिसके कारण वह निकल नहीं पा रही थी। सूचना पर पहुंची पुलिस और प्रशासन की टीम ने पोकलेन मशीन को मौके पर बुलाया, जिसके बाद गड्ढे के पास खुदाई कर करीब चार घंटे के बाद बच्ची को बाहर निकाला। ऐसी ही madhya pradesh की तमाम जानकारी के लिए देखते रहे Public Asia News चैनल। नमस्कार।